नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, P S M P G college, geography department Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel at the rate learn geography with Prem में। दोस्तों, 2018 AGP geography का सेट पेपर की जो हम सीरीज चला रहे हैं उसमें अभी तक हमने 90 प्रश्नों पर चर्चा कर ली है। ठीक है दोस्तों, और हमने विस्तृत चर्चा की है। अब हम शुरुआत करते हैं इस सीरीज को आगे बढ़ाते हुए और आज बचे हुए जो प्रश्न हैं आपके उन पर हम चर्चा करेंगे। ठीक है दोस्तों, इतने दिन हम वीडियो नहीं डाल पाए, कुछ व्यक्तिगत समस्याएं आई इस वजह से नहीं डाल पाए, इसलिए हमें खेद है। आगे हम प्रयास करेंगे कि आपको रेगुलर आपकी जो सेट पेपर की सीरीज चला रहे हैं वो मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं आज का प्रश्न, पहला प्रश्न। और पहला प्रश्न दोस्तों जो इक्यानवे नंबर का प्रश्न है आपका, पहला प्रश्न आपका सूची से है, यानी कि मिलान करना है आपको। ठीक है, देख लेते हैं। एक तरफ मानचित्र का प्रकार दिया हुआ है, दूसरी तरफ सन्निहित सूचना यानी कि इंफॉर्मेशन कंटेंट और मैप टाइप को आपको मिलाना है। ठीक है, तो पहला आपका ए नंबर है कोरोक्रोमेटिक। ठीक है, और दूसरी तरफ जो ऑप्शन दिए हुए हैं तो इसका ऑप्शन आपका बी नंबर सही है। ठीक है, वर्ण प्रतीकी यानी कि कोरोस, कोरोसेमेटिक, इसका फोर्थ सही है। ठीक है, व्याख्या हम अभी देख लेंगे। वर्ण वर्ण मातृ यानी कोरोप्लेथ, इसमें शेडो के माध्यम से वितरण में क्षेत्रीय अंतर दर्शाया जाता है, यानी showing regional variation in distribution by shades. इसके बाद आपका समान रेखा है आइसोप्लेथ, जिसमें हम समान मूल्यों के स्थानों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाओं को दर्शाते हैं। ठीक है, यानी कि पहले का दो सही है, हमने आपको ट्रिक बताई है इसको हल करने की, यानी कि पहले का दूसरा सही है, किस विकल्प में सही है। तो जब आप इस विकल्प में देखेंगे आकर के यहाँ पर, तो पहले का दूसरा तीसरे वाले में सही है, यानी आपको एक पता है तो फिर आपको दूसरा देखना ही नहीं है। ठीक है, इस सवाल में मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि अगर आपको एक सही पता है या एक आपको गलत पता है तो आप आराम से आंसर तक पहुँच जाएंगे। तो आपका विकल्प क्या सही है, तीसरा सही है। ठीक है दोस्तों, हम एक्सप्लेनेशन इसका देख लेते हैं। तीसरा विकल्प आपका सही है। कोरोक्रोमेटिक, दोस्तों जब आप इस पे बात करोगे तो इस पे सी आता है, कोरोक्रोमेटिक यानी कि सी। ठीक है, अगर आप इसकी स्पेलिंग ऊपर भी देखें अगर कोरोक्रोमेटिक, ठीक है, तो यहाँ पर आपका सी दिया हुआ है, इस सी को पकड़ना है आपका। सी का मतलब आप लिख सकते हैं कलर, ठीक है, C L O U R colour, यानी कि रंगों की सहायता से जब हम डाटा को प्रदर्शित करते हैं तो वो क्या होता है, कोरोक्रोमेटिक होता है, यानी कि एन रंगक के माध्यम से आप इस ट्रिक से पकड़ सकते हैं इसे। ठीक है, वर्ण प्रतीकी में क्या होता है, आपको एस पकड़ना है यहाँ पे, ठीक है, वर्ण प्रतीकी में आपको एस पकड़ना है, यानी कि एस मतलब सिंबल, सिंबल मतलब आपको पता है चिन्ह होते हैं आपके, तो एस मतलब शेडों के माध्यम से, सॉरी ये विकल्प नहीं सही है, इसका तीसरा विकल्प सही है, तो शेडो चिन्हों के माध्यम से, ठीक है, यहाँ पे आपका नीचे दिया हुआ है जो सिंबल्स हमने बताया, एस पकड़ना यानी संकेतों के माध्यम से क्षेत्रीय वितरण, यानी कि एरियल डिस्ट्रीब्यूशन बाय सिंबल्स, ठीक है। दो आपको पकड़ में आ गए। इसके बाद वर्ण, आप अगर चौथे वाले पे आएंगे डी नंबर पर, आइसोप्लेथ यानी कि जो समान मूल्यों को प्रदर्शित करती है, समान रेखा है तो जाहिर सी बात है कि समान मूल्यों को, मूल्यों के स्थानों को जोड़ने वाली रेखा आपकी समान रेखा कहलाएगी। वर्ण प्रतीकी आपकी यानी कि इसमें शैडो का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, शैडो का प्रयोग किया जाता है। शेडों के माध्यम से वितरण में क्षेत्रीय अंतर को दिखाया जाता है, ठीक है। तो आप इस तरह से जब याद करते हैं तो चीज़ें आपको लंबे समय तक याद रहती हैं, ठीक है। तो आपको प्रयास करना चाहिए कि हम ऐसे ही याद करें। हम यहाँ पर एक बार और एक्सप्लेन करके दिखा देते हैं आपको। कोरोक्रोमेटिक यानी कि रंगों के द्वारा जब तत्वों का या वस्तुओं का वितरण किया जाता है। कोरोस, कोरोस्मेटिक यानी वर्ण प्रतीकी, ठीक है, इसमें प्रतीकों या चिन्हों के द्वारा या संकेतों के द्वारा, प्रतीक, चिन्ह या संकेत की सहायता से वस्तुओं का प्रदर्शन किया जाता है। कोरोप्लेथ यानी कि वर्णमात्री, ये विभिन्न घनत्व वाली छायाओं के द्वारा यानी कि शैडो के द्वारा औसत मूल्यों का प्रदर्शन क्षैतिज लंबवत रेखाओं के द्वारा विभिन्न छायाओं से किया जाता है, ठीक है। और आइसोप्लेथ यानी समान रेखा जो समान मूल्यों को के स्थानों को जोड़ने वाली रेखा होती है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों बानवे नंबर का आपका सवाल है, ठीक है, कि एक अनुपाते पचास हजार मान वाले यानी कि स्केल के यानी मापक के स्थलाकृतिक मानचित्र में समोच्च अंतराल दस मीटर दिया गया है, ठीक है। स्थान ए 200 मीटर एम एस एल समोच्च रेखा पर स्थित है और एक अन्य स्थान जो बी है 240 मीटर एम एस एल के समोच्च रेखा पर स्थित है, ठीक है। मानचित्र पर ए और बी के बीच की दूरी चार दशमलव जीरो मीटर यानी चार सेंटीमीटर है। इस तरह ए और बीच की प्रवणता क्या होगी, यानी कि स्लोप पूछ रहा है आपसे, यानी कि इसे ग्रेडी ग्रेडियंट भी पूछ बोलते हैं, ठीक है। तो ये सवाल है आपका, तो हम इसे, इसका जो आंसर होगा आपका तीसरा नंबर है यानी कि एक बटा पचास है, ठीक है। तो अब हम इसे देख लेते हैं। सवाल में समोच्च अंतराल आपका कितना है, दस मीटर। ए और बीच के, ए की दूरी कितनी है 240 और बी की कितनी है 200, यानी इन दोनों के मध्य का अंतराल कितना हुआ, 40 समोच्च रेखाएं हुआ, ठीक है। स्केल आपका दिया हुआ है एक अनुपाते पचास हज़ार, यानी कि एक सेंटीमीटर पचास हज़ार मीटर को दिखा रहा है, ठीक है। और आपको पता है कि एक सेंटीमीटर में आपके, सॉरी, आपका जो एक किलोमीटर होता है, एक किलोमीटर बराबर कितना होता है, एक लाख सेंटीमीटर होता है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है पचास हज़ार यहाँ पे दिया हुआ तो कितने मीटर आ जाएंगे आपके, पाँच सौ मीटर, ठीक है। तो एक सेंटीमीटर बराबर पचास हज़ार सेंटीमीटर, तो चार सेंटीमीटर में कितना हो गया, दो का गुणा हो गया, सॉरी चार का गुणा हो गया, तो चार सेंटीमीटर बराबर कितना हो गया, दो सौ। यानी कि, और आपको ये भी पता है कि आपके जो एक, एक मीटर में, या कह सकते हैं कि एक फीटर, एक फीट में तीस सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है। तो वो यहीं पे कह रहा है क्योंकि आपको पता है कि एक किलोमीटर में आपके मीटर कितने होते हैं, एक हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे आपका पाँच सौ सेंटीमीटर है, तो ये कितना हुआ, आधा किलो, पाँच सौ सेंटी, पाँच सॉरी पचास हज़ार सेंटीमीटर है, तो एक आधा आधा किलोमीटर के बराबर हुआ ये, ठीक है। तो ये पाँच सौ मीटर के हो गया, क्योंकि हमें पता है एक हज़ार मीटर होता है एक किलोमीटर में, ठीक है। चार का मल्टीप्लाई हो गया, ठीक है। तो अब आपका चालीस जो आपका डिफरेंस निकला था और नीचे पाँच सौ इंटू फोर, तो वन बटा फिफ्टी, तो यानी कि ढाल प्रवणता कितनी है आपकी, वन बटा फिफ्टी है, ठीक है। दोस्तों इसका एक सूत्र होता है वन अनुपाते, यानी कि सॉरी रुको एक मिनट, इसका सूत्र होता है ग्रेडियंट बराबर एक अनुपाते डी बटा आर, ठीक है। डी का मतलब क्या होता है, दूरी, यानी कि दोनों के बीच की दूरी, ठीक है। और आर का मतलब होता है आपका समोच्च रेखीय अंतराल, ठीक है। तो डी आपका कितना है, चालीस यहाँ पे हमने रख दिया है, ठीक है। एक का अनुपात आपका है, एक अनुपात एक कितना आया था यहाँ पे, पाँच सौ आया था, ठीक है। और इसके बाद आर इनके बीच की दूरी कितनी बताई थी हमने, चार सेंटीमीटर, ठीक है। तो अगर आप इसे मल्टीप्लाई भी कराओगे तो सीधे सीधे आपका यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा आपका, तो चालीस बटा पाँच सौ गुणे चार बटा बराबर एक बटा पचास, क्योंकि आप इसे जब काट काटोगे तो ये आपका कट जाएगा पूरा, तो ठीक है। तो इस प्रकार इसका ग्रेडियंट निकलेगा, ठीक है। अब हम देखते हैं अगले क्वेश्चन को। तिरानवे नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों आपका कि निम्नलिखित में कौन सा कूट मंद स्थलाकृति के किसी क्षेत्र की छह बसावटों के लिए दिए गए वितरण का सही आर एन मूल्य होगा, ठीक है। आर एन मूल्य पूछ रहा है आपका।
आर एन वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। सवाल आपका ये दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे टाइप मिस्टेक है, यहाँ पे दो होगा आपका, ठीक है, यहाँ पे दो होगा। तो अब हम इसे हल कर लेते हैं, ठीक है। वैसे आंसर दोस्तों हम आपको बता दें कि इसका आपका आंसर है पहला वाला, यानी कि 0.95 इसका आर एन मूल्य है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं इसका कि इसको हल कैसे किया गया है। दोस्तों अब क्योंकि इस पे हम स्क्रीन पे नहीं जा पा रहे हैं, ठीक है, तो हम लेकिन आपको ये बता देते हैं कि इसको कैसे निकाला गया है। ये जो आपका दिया हुआ है one plus one plus one plus one plus one point two plus two, ठीक है, इसे कैसे निकाला गया है इसे बार हम देख लेते हैं, बाकी चीज़ें आपको यहीं से निकल के आ जाएंगी, ठीक है। तो एक और दो के बीच की दूरी कितनी है, एक किलोमीटर, तो एक रख दिया गया है। फिर दो से एक किलोमीटर, दो से एक के बीच में हम यानी ऐसे लिख सकते हैं कि एक से दो के बीच में बराबर एक किलोमीटर, ठीक है, एक से दो के बीच में एक किलोमीटर, दो से एक के बीच में एक किलोमीटर, ठीक है, दो से तीन के बीच में, दो से तीन के बीच में कितनी दूरी है, वन पॉइंट टू, ठीक है। अब चार से पाँच के बीच में कितनी है, एक किलोमीटर, और पाँच से चार के बीच में कितनी है, एक किलोमीटर, और पाँच से छः के बीच में कितनी है आपकी, तो बराबर दो किलोमीटर। तो इसी को रखा गया है, ठीक है, यानी कि एक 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 और फिर ये और फिर ये, यही रखा गया है। और आपका जो क्षेत्रफल है इसका आपको पता है कि क्षेत्रफल का मतलब होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई आपकी कितनी है पाँच किलोमीटर और चौड़ाई कितनी है, सॉरी लंबाई है आपकी सात किलोमीटर और चौड़ाई है आपकी पाँच किलोमीटर, ठीक है, यानी क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई। तो यानी अगर इसका मल्टीप्लाई करा देंगे आपका तो क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, पैंतीस आ जाएगा। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। अब हम एक्सप्लेनेशन पर चलते हैं। दोस्तों आर एन निकालने का सूत्र होता है आपका डी कोष्ठ के अंदर ओ बी एस यानी कि ऑब्जर्वेशन, ओ बी एस का मतलब ऑब्जर्वेशन है, यानी कि जितनी दूरी आप ऑब्जर्व करते हो। आर एन नज़दीकी पड़ोसी मान है, यानी कि नियरेस्ट नेबर वैल्यू है ये। डी ओ बी एस यानी औसत अवलोकन नज़दीकी पड़ोसी दूरी, mean observed nearest neighbour distance, ठीक है, जो हमने आपको बताया वही किया गया है। वन प्लस वन प्लस यानी कि एक क्या है आपका, दो से और एक के बीच की दूरी एक किलोमीटर थी तो ये लिख दी गई है। फिर दो से एक से दो के बीच, दो किलोमीटर के बीच में मध्य दूरी एक किलोमीटर थी, वो लिख दी गई है, ठीक है। चार से पाँच के बीच में भी एक किलोमीटर थी, पाँच से चार के बीच में भी एक किलोमीटर थी, दो से तीन के बीच में वन पॉइंट टू थी, वो लिख दी गई है, और पाँच से छः के बीच में आपकी दो किलोमीटर थी, ठीक है।
और आपको पता है कि जो समांतर माध्य का सूत्र होता है पदों का योग यानी कि सिग्मा एक्स बटे एन होता है पदों की संख्या। तो पद कितने हैं आपके? छः, और उनका योग कितना है? सेवन पॉइंट टू है, ठीक है। तो इसका बटा कर दिया गया है तो आंसर आया है वन पॉइंट टू। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। यानी कि डी ओ बी एस हमारा कितना निकल के आ गया? वन पॉइंट टू, ठीक है। अब इसी को उठा करके आप इस सूत्र में आपको फिट करना है, ठीक है। और यहाँ पर जो ए दिया हुआ है, हमने जो आपका अभी बताया कि क्षेत्रफल आपका कितना था पैंतीस, वो आपका ए है, ठीक है। अब हम आगे देख लेते हैं। अब इसमें आगे कह रहा है कि ए अध्ययन करने वाले स्थान का क्षेत्रफल, तो फाइव इंटू सेवन बराबर पैंतीस, एन बसावटों की संख्या कितनी है? छः, ठीक है। अब हम इस सूत्र में रख लेते हैं, आर एन बराबर डी हमारा कितना आया था? वन पॉइंट टू आया था, हमने टू पॉइंट रख दिया, ठीक है। इसके बाद सूत्र हमारा जीरो पॉइंट फाइव था ही पहले, अंडर रूट के अंदर ए बराबर कितना था हमारा, ए बराबर पैंतीस है हमारा, और एन हमारा कितना है छः, ठीक है। अब आप इसे हल कर लीजिए आराम से, आपका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट नाइन फाइव, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो हमारा इस आंसर क्या हो गया, पहला सही है, zero point one five R N मूल्य है, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं हम, निम्नलिखित में कौन सा संगठन भारत में रिमोट सेंसिंग डाटा प्राप्त करने और उसको प्रोसेस करने के पश्चात उस पर कार्य करता है, ठीक है। यानी कि which one of the following organisation looks after the receiving and processing of remote sensing data in India, ठीक है। तो इसमें आपका जो सही आंसर है वो दोस्तों है एन आर एस ए, ठीक है, यानी कि नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी, ये आपकी हैदराबाद में है। ये आपको याद रखनी दोस्तों, पूछी जाती है आपसे। राष्ट्रीय सुदूर संवेदन अभिकरण यानी कि national remote sensing agency N R S A आपकी कहाँ है? हैदराबाद में, ठीक है। ये आपको हैदराबाद आपको पता है कि कहाँ, किस राज्य की राजधानी है, तो तेलंगाना की है, ठीक है। आगे देखते हैं, पंचानवे नंबर का क्वेश्चन है आपका कि तरंग दैर्ध्य के बढ़ते क्रम में विभिन्न E M R spectrum band का निम्नलिखित में सही क्रम कौन सा होगा? Which one of the following is the correct sequence of a various E M R, ठीक है। यानी ई एम आर का फुल फॉर्म होता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, ठीक है, radiation, electromagnetic magnetic radiation. Spectrum bands in a second ascending order of wavelength. Ascending का मतलब क्या होता है दोस्तों? आपका आरोही क्रम, ठीक है। आरोही क्रम का मतलब है एक से दस की ओर, ठीक है। तो इसी प्रकार आपको बताना है, तो कौन सा सही है?
दोस्तों आपने एक सूत्र का नाम सुना होगा विबग्योर, सुना है आपने नाम विबग्योर, ठीक है, यानी कि V I B G Y O R, ठीक है। एक एक शब्द में एक एक रंग का नाम है। वी का मतलब क्या है? वायलेट, वायलेट का मतलब आपका क्या है? बैगनी, ठीक है, तो इसमें बैगनी का नहीं आया है, ठीक है। आई का मतलब है इंडिगो यानी कि जमुनी, बी का मतलब है ब्लू यानी कि नीला, फिर इसके बाद गेव है ग्रीन, फिर वाई से आपका है येलो, ठीक है, और ओ से आपका ऑरेंज है, आर से आपका रेड है। तो आपके तीन कलर तो यहाँ पे आपको इसी से मिल जाएंगे, यानी कि ब्लू, पहले ब्लू है, फिर ग्रीन है, फिर रेड है, यानी कि नीला हरा लाल। इसमें आप देख लीजिए नीला हरा लाल कौन सा है, कितने विकल्पों में है, तो एक इसमें मिल जाएगा, इसमें आपका उल्टा है तो ये तो गलत ही हो जाएगा, ठीक है। नीला हरा लाल ये भी है, ठीक है, और हरा लाल ये है, तो आपका ये भी गलत हो जाएगा। अब आपके पास दो विकल्प बचते हैं कि अब आपका कौन सा सही है, ठीक है। तो आपका जो पहला आंसर है दोस्तों, पहला है, ए, सॉरी तीसरा है इसका आंसर, ठीक है, इसका आंसर आपका तीसरा है, पराबैंगनी नीला हरा लाल, ठीक है, तो ये आपका तीसरा आंसर है। अब हम इसका सीक्वेंस देख लेते हैं। बढ़ते तरंग दैर्ध्य क्रम में E M R electromagnetic radiation spectrum में सबसे पहले गामा रेस होती है, ठीक है, यानी कि दोस्तों जो आपकी सूर्य से जो किरणें निकलती हैं, तो एक किरण को आप जब जूम करके देखोगे तो ये आपका स्पेक्ट्रम होती है। इस स्पेक्ट्रम में, ठीक है, कौन-कौन सी तरंगें होती हैं वही बताया जा रहा है। सबसे पहले गामा रेस होती है, फिर एक्स रेस होती है, फिर अल्ट्रावायलेट होती है यानी कि पराबैंगनी, फिर दृश्य तरंगें जो हमने आपको सात बताई हैं विबग्योर, वो दृश्य होती हैं। इसके बाद इंफ्रारेड होती है, फिर माइक्रोवेव होती है, फिर रेडियो तरंग होती है। दोस्तों ये आपको क्रम हमेशा याद रखना है, यानी कि गामा से गामा का सबसे वेवलेंथ कम होता है और सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसका होता है, रेडियो तरंग का होता है, तो आपको याद रखना है। दोस्तों हमने आपको बताया कि तरंग दैर्ध्य या वेवलेंथ और आवृत्ति में यानी फ्रिक्वेंसी में विपरीत संबंध होता है, यानी कि अगर इसका वेवलेंथ कम है तो इसकी आवृत्ति यानी कि फ्रिक्वेंसी सबसे क्या होगी, ज़्यादा होगी, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको जोड़ते हुए याद करनी होती हैं, तभी चीज़ें ये याद रह, रह पाती हैं, तो आप इसे याद कर सकते हैं, ठीक है। विबग्योर का हमने बताया, वी का मतलब है आपका वैग, वायलेट यानी कि बैगनी, आई का मतलब इंडिगो यानी जमुनी, बी, बी का मतलब ब्लू, जी का मतलब ग्रीन, वाई का मतलब येलो, ऑरेंज का मतलब, ओ का मतलब ऑरेंज यानी नारंगी, रेड का मतलब लाल, ठीक है। तो उपयुक्त स्पष्ट है कि दिए गए विकल्प में बढ़ते तरंग दैर्ध्य क्रम पराबैंगनी नीला हरा लाल सही है। दोस्तों ये आपको हमेशा याद रखना है क्योंकि ये आपके एग्जाम में हमेशा यहाँ से क्वेश्चन बनता है, तो इसे आप हमेशा याद रखिएगा। 96 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, ये कथन और कारण वाला सवाल है, ठीक है। तो कथन आपका क्या है, अभी कथन है आपका कि रडार को सक्रिय संकेतक यानी कि माना जाता है, यानी कि रडार जो है वो सक्रिय संवेदक या सेंसर माना जाता है। Radar are considered active sensor, तो ये तो सही है दोस्तों, यानी कि ए आपका सही है। तो हमने आपको बताया कि अगर आपका आपने एक चीज़ पकड़ ली कि ए सही है तो आपका एक विकल्प तो वैसे भी गलत हो जाता है। चौथा नंबर, जिस चौथा नंबर क्या कह रहा है, ए असत्य है, ये तो गलत है, यानी कि ये चौथा विकल्प आपका गलत है। ठीक है, अब आपके पास तीन विकल्प बचते हैं। अब हम कारण भी देख लेते हैं इसका। यह संवेदक रेडियो तरंगों का प्रयोग करते हुए वस्तुओं और उनके रेंज का पता लगाता है। ठीक है, अगर आप जनरली भी अगर आप इसे पढ़ेंगे तो ये आपको लग रहा होगा कि यार पहले का जो कहा है उसने कि रडार एक सक्रिय संवेदक है, सही है, तो आपको दूसरे जब पढ़ेंगे आप तो क्योंकि ये संवेदक रेडियो तरंगों का प्रयोग करते हुए वस्तुओं और उनके रेंज का पता लगाता है, यानी कि ये भी सही है आपका। ठीक है, तो अगर बी नंबर भी सही है तो आपका तीसरा विकल्प गलत हो जाता है। ठीक है, और आप जब इस सवाल को पढ़ोगे तो आराम से आपको खुद ही लग जाएगा कि ये व्याख्या भी सही करता है, यानी कि आपका क्या विकल्प सही हो गया, ए, यानी ए और दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। ठीक है, अब हम इसका एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं। सक्रिय सुदूर संवेदी संवेदन का अपना स्वयं का प्रकाश स्रोत होता है। ठीक है, यानी कहने का मतलब दोस्तों आपको ये है कि रिमोट सेंसिंग में दो प्रकार की चीज़ें होती हैं, एक सक्रिय और एक असक्रिय। ठीक है, तो जिसका स्वयं का प्रकाश होता है, अपना स्वयं का प्रकाश होता है, वो क्या होता है, वो सक्रिय दूर संवेदक होता है। ठीक है, स्रोत होता है, ये सक्रिय रूप से तरंग भेजता है और परावर्तित प्रकाश को मापता है। लेकिन निष्क्रिय संवेदक जो होते हैं वे सूर्य के परावर्तित प्रकाश की ऊर्जा का मापन करते हैं। यानी कि जिस संवेदक यानी कि सेंसर जिसे आप कहते हो, ठीक है, जो सेंसर होता है आपका, जो सेंसर होता है, यदि उसके पास खुद का प्रकार है, प्रकाश है, यानी कि स्वयं का जो प्रकाश है अगर, तो वो क्या होता है, सक्रिय संवेदक हो जाता है। ठीक है, और यदि सूर्य के प्रकाश का उपयोग करता है तो वो क्या होता है, निष्क्रिय संवेदक हो जाता है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। ठीक है, रेडियो जो रडार है उसका फुल फॉर्म है आपका रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग, ये इसका फुल फॉर्म है, ये भी आपको याद रखना है। इसके द्वारा रेडियो तरंगों की सहायता से आकाशगामी वायुयान की स्थिति व दूरी का पता लगाया जाता है। ठीक है, यानी कि रडार वायुयानों की स्थिति और दूरी का पता लगाता है। रडार से प्रेषित एवं वायुयान से परावर्तित तरंगों के मध्य समायांतर ज्ञात करके वायुयान की दूरी ज्ञात की जा सकती है।
रडार का उपयोग वायुयान संसूचन, निर्देशन, संरक्षण में बादलों की स्थिति व दूरी ज्ञात करने में भी, धातु और तेल भंडारों का पता लगाने में एवं वायुमंडल की उच्चतम परत, आयन मंडल की ऊंचाई आदि ज्ञात करने में भी रडार का आविष्कार मतलब रडार का प्रयोग किया जाता है। रडार का आविष्कार अमेरिकी वैज्ञानिक टेलर और यंग महोदय ने की थी, तो ये भी आपको याद रखना है। रडार का आविष्कार किसने किया था? अमेरिका के वैज्ञानिक थे वो टेलर और यंग, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका कि समान रूप से वितरित एक समष्टि जिसकी 320 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वृष्टि है, ठीक है, यानी कि एवरेज कितना है उसका 320। 20 स्थानों के एक नमूना समुच्चय का चयन किया गया। नमूने का वृष्टि माध्य 250 सेंटीमीटर है तथा मानक विचलन 150 सेंटीमीटर रिकॉर्ड किया गया। चयनित प्रतिदर्शों यानी नमूनों के लिए निम्नलिखित में कौन सा महत्वपूर्ण परीक्षण सही होगा? ठीक है, यानी कि टेस्ट पूछ रहा है आपसे कि टेस्ट कौन सा होगा। दोस्तों ये सवाल जितने कठिन लगते हैं उतने ही सरल होते हैं। एक बार हम इंग्लिश से भी देख लेते हैं। A set sample of 20 places of mean annual rainfall were randomly selected from a normally distributed universe that has mean annual rainfall of 320 centimeter. The sample mean was recorded 250 centimeter with standard deviation 150 centimeter. Which one of the following significant test is correct of the selected sample? तो इसमें दोस्तों आपको सैंपल ही पकड़ना होता है। सैंपल हमारे कितने हैं? 20, ठीक है। अगर आप ये सैंपल पकड़ लेते हैं तो आराम से आपका सही हो जाएगा, ठीक है। इसका दोस्तों आंसर आपका है टी परीक्षण, ठीक है। अब हम इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। जब आप किसी आंकड़े के नमूने का मानक विचलन नहीं जानते और जब आपके पास सीमित नमूना है, यानी कि एन बराबर 30, यानी कि 30 से कम, तो एक नमूने के माध्यम से दूसरे नमूने का परीक्षण करने या दो नमूने के मध्य माध्य की तुलना करने के लिए टी टेस्ट का उपयोग किया जाता है, ठीक है। और यदि आंकड़े के नमूने का मानक विचलन ज्ञात है तो जेड टेस्ट का उपयोग किया जाता है, यानी कि अगर ज्ञात नहीं है मानक विचलन तो टी टेस्ट, यानी कि मानक विचलन ज्ञात ना हो और जो डाटा है या सैंपल है वो 30 से कम हो तो टी टेस्ट। यदि डाटा विचलन यानी कि ना, मानक विचलन यानी स्टैंडर्ड डेविएशन ज्ञात है तो जेड टेस्ट का उपयोग किया जाता है। और पैरामेट्रिक टेस्ट एक परिकल्पनात्मक टेस्ट है जो मूल नमूने के माध्य के बारे में सामान्य कथन बनाने में प्रयोग होता है। टी टेस्ट इस अंतर्निहित धारणा पर आधारित है कि चर का सामान्य वितरण ज्ञात है या ज्ञात माना जाता है। नमूने के लिए आंकड़ों के यानी वेरिएशन की गणना की जाती है। नॉन पैरामीट्रिक परीक्षण परिकल्पना परीक्षण के रूप में परिभाषित किया गया है, जो अंतर्निहित धारणा पर आधारित है नहीं है, ठीक है। अर्थात विशिष्ट मानकों द्वारा आंकड़ों के वितरण को दर्शाने की आवश्यकता नहीं होती। टेस्ट मुख्यतः मीडियन के अंतर पर आधारित होता है। ये भी दोस्तों आप याद रखना कि जो टेस्ट होता है टी टेस्ट आपका मीडियन के अंतर पर आधारित होता है, अतः इसे वैकल्पिक रूप से वितरण मुक्त परीक्षण के रूप में भी जाना जाता है। जो टी होता है आपका वो वितरण मुक्त परीक्षण के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आपके जब प्रश्न बनते हैं तो कई सवाल ऐसे आ जाते हैं जिनका आपको पता ही नहीं होता है, ठीक है। तो जो बहुत कठिन सवाल है उसमें आपको टेंशन ही नहीं ज़्यादा लेनी होती है, ठीक है, क्योंकि वो अधिकतर लोगों का गलत ही होने वाला है। आपको बात उस पर सबसे ज़्यादा अपना कंसंट्रेट करना है जो आपके छोटे क्वेश्चन हैं, जो सभी के सही होने वाले हैं, तो आपका भी सही होना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसलिए दो चार क्वेश्चन अगर बहुत कठिन मिल जाते हैं तो आपको टेंशन नहीं लेनी चाहिए। 98 नंबर का दोस्तों क्वेश्चन है अब कि छः पूर्णांकों वाले एक्स सीरीज की आवृत्ति वितरण में जिसमें एक्स वन का मान नहीं दिया गया, ठीक है, तो माध्य एक्स माध्य की गणना के मानदंड के लिए रूप में सिग्मा एफ एक्स बराबर कितना है 370। नहीं दिए गए एक्स वन की आवृत्ति को छोड़कर जो एफ वन है बराबर टेन सेंटीमीटर, ई एफ यानी सिग्मा, सॉरी ई नहीं, सिग्मा एफ बराबर अंठावन है, अप्राप्त पूर्णांक की आवृत्ति सहित, ठीक है, तो समांतर माध्य जो एक्स है आपका seven point five eight six है, ठीक है। एक्स वन अप्राप्त के लिए निम्नलिखित में कौन सा पूर्णांक लगभग सही होगा? ये दोस्तों आपके समांतर माध्य का सवाल है, ठीक है। समांतर माध्य का सूत्र आपको पता है कि समांतर माध्य बराबर पदों का योग यानी कि सिग्मा एक्स बटे पदों की संख्या यानी कि एन, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसका दोस्तों आंसर सात है। अब हम देख लेते हैं कि माध्य बराबर आपका होता है सिग्मा एफ एक्स बटे सिग्मा एफ, ठीक है। तो माध्य आपका कितना दिया हुआ था seven point five eight six, ठीक है। सिग्मा एफ एक्स कितना था तीन सौ सत्तर था, प्लस आपका एक मान नहीं दिया हुआ था यानी कि एफ वन का मान कितना दिया हुआ था, एफ एक्स का मान कितना दिया हुआ था टेन, यहाँ पे टेन आ गया है आपका, ठीक है। या कह सकते हो कि एफ का मान दिया हुआ था टेन, तो एक्स उसमें आगे लगा हुआ तो ये आ गया आपका। अब बटे में आपका क्या है अंठावन है, ठीक है। अब आप जैसे इसे हल कर लीजिए, तो जब आप इसे हल करेंगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा सात, यानी कि सिक्स पॉइंट नाइन नाइन आएगा। तो इसे आप जब राउंड फिगर में लोगे तो आपका आंसर सात आ जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, निन्यानवे नंबर का क्वेश्चन है निन्यानवे नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण माध्य का सही गणना गणना विशेषता इंगित करता है? माध्य का सही गणना विशेषता इंगित करता है, यानी which one of the following equation represents true mathematical characteristic of mean. ठीक है, इसका दोस्तों आंसर जो आपका है वो आपका दूसरा विकल्प सही है। ठीक है, लेकिन दोस्तों आपको ये याद रखना है कि अगर आपका इस प्रकार से विकल्प दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि सिग्मा और कोष्ठ के अंदर एक्स बटा सॉरी एक्स माइनस या प्लस जोड़ का निशान हो सक एक्स है या योजक का निशान है और एक्स के ऊपर जो आपका ये समांतर माध्य का चिन्ह लगा हुआ है और इतना दिया हुआ है, तो आपका आंसर जीरो सही होगा। ठीक है, लेकिन अगर विकल्प में ये वाला अगर दिया हुआ है विकल्प और इसके ऊपर एक घात लगी हुई है दो की, तो फिर आपका आंसर क्या सही होगा? न्यूनतम सही होगा। ठीक है, अगर घात नहीं लगी तो जीरो वाला सही है और अगर घात लगी है दो की तो न्यूनतम वाला सही है। ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है क्योंकि हमेशा आपसे ऐसे ही वो कंफ्यूज करके पूछता है। ठीक है, तो किसी माप में माध्य से मानक विचलन का योग शून्य होता है। ठीक है, तो दो चीज़ें आपको याद रखनी है कि अगर घात नहीं लगी तो ये वाला दो नंबर सही है और अगर दो की घात लगी है तो फिर ये न्यूनतम वाला सही है। ठीक है, इसके बाद सौवें नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में जो स्केल है, निम्नलिखित में कौन सा स्केल बसावटों के रैंक साइज वितरण की सही माप करता है? ठीक है, Which one of the following scales is correctly measured the rank size distribution of settlement? ठीक है, रैंक साइज कौन सा सही सेलेक्ट करता है? तो दोस्तों जो रैंक साइज आपका सही मापता है वो अनुपात मापता है, यानी कि फोर नंबर सही है आपका। ठीक है, नॉमिनल क्या होता है? जो नामों को मापता है। ठीक है, ऑर्डिनल यानी कि जो क्रम होता है वो क्रमों को मापता है। अंतराल क्या मापता है? क्रम और अंतराल दोनों को मापता है, लेकिन अनुपात किसको मापता है? रैंक साइज को मापता है। ठीक है, अब हम इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। नामित यानी नॉमिनल स्केल का प्रयोग चरों के नाम या लेबलिंग के लिए होता है। ठीक है, क्रमिक यानी ऑर्डिनल का स्केल का प्रयोग किसी सर्वेक्षण में उपभोक्ता के संतोषप्रद चुनाव का क्रम निर्धारित करता है। अंतराल यानी कि इंटरवल स्केल चरों के मान का क्रम निर्धारण एवं उनके बीच अंतर के परिणाम दर्शाता है। अनुपात स्केल के द्वारा चरों के क्रम, अंतराल मूल्य, अनुपात का निर्धारित किया जा सकता है। ठीक है, निर्धारित किया जा सकता है। बसावटों के रैंक साइज वितरण का सही माप अनुपात स्केल के द्वारा होता है। जी जी के जिफ ने नगरों के कोटि निर्धारण हेतु निम्न सूत्र का प्रयोग किया था, यानी कि रैंक साइज रूल किसने दिया था? कोट जी के जिफ महोदय ने दिया था उन्नीस सौ उनचास में। तो ये भी आपको याद रखना है कि रैंक साइज रूल कोटि आकार नियम जी के जिफ ने दिया था। तो सूत्र क्या दिया था? पी एन बराबर पी वन बटे एन, जहाँ पर जो आपका पी एन है वो अवरोही क्रम में व्यवस्थित एन नगरों की संख्या, तो पी एन इसमें बृहत्तम नगर की जनसंख्या और एन उस क्षेत्र के नगर कोटि का मान दिया था। ठीक है दोस्तों, तो ये भी आपको याद रखना है। तो ठीक है दोस्तों, जो हम ए जी पी 2018 Geography का सेट पेपर हल कर रहे हैं उसके आज 100 क्वेश्चन पूरे होते हैं आपके। ठीक है दोस्तों, तो अब हम जो नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे उसमें हम बात करेंगे अगले ईयर के सेट पेपर की। उसमें भी हम ऐसे ही आठ दस दस क्वेश्चन लेकर के चलेंगे और धीरे धीरे उसको कवर करेंगे। ठीक है दोस्तों, इन दसों वीडियो का जो Pdf है दोस्तों, आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, जहां से डाउनलोड करके आराम से आप पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।